जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Jivitputrika Vrat की सही तारीख क्या है और नहाय खाए का मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे कि जितिया व्रत का पारण कब किया जाएगा। इसके साथ ही आपको सरगी और ओठगन करने का शुभ मुहूर्त भी बताऊंगी और नहाय खाए के सही नियम क्या हैं और पूजा में आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए, इसकी भी जानकारी दूंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हर साल अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को जीवित पुत्रिका का व्रत रखा जाता है, जिसे हम जितिया व्रत या जितिया व्रत के नाम से जानते हैं। ये व्रत सप्तमी तिथि से लेकर नवमी तिथि तक चलता है। दोस्तों, ये व्रत माताएं अपनी संतान की दीर्घायु और सुख समृद्धि के लिए रखती हैं। ये व्रत बहुत ही कठिन है क्योंकि ये व्रत निर्जल और निराहार किया जाता है।
तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2024 में जीवित पुत्रिका का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि Jivitputrika का व्रत इस साल 24 सितंबर से लेकर 26 सितंबर तक मनाया जाएगा, जिसमें से नहाय खाए 24 सितंबर 2024 दिन मंगलवार को होगा और Jivitputrika का व्रत जो कि मुख्य दिन होता है, इस दिन निर्जला व्रत धारण किया जाता है। ये 25 सितंबर 2024 दिन बुधवार को रखा जाएगा और इस बार अष्टमी तिथि की शुरुआत 24 सितंबर 2024 की दोपहर को बारह बजकर अड़तीस मिनट पर हो जाएगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 25 सितंबर 2024 की दोपहर को बारह बजकर दस मिनट पर होगी।
और बात करें पूजा के शुभ मुहूर्त की, तो जितिया व्रत की पूजा का शुभ मुहूर्त 25 सितंबर को सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बारह मिनट तक रहेगा और इस दिन सूर्यास्त का समय शाम छः बजकर चौदह मिनट पर रहेगा और 25 सितंबर को राहु काल का समय दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों, राहु काल में आप पूजा से संबंधित कोई भी कार्य ना करें।
और जितिया व्रत का पारण 26 सितंबर 2024 दिन गुरुवार को किया जाएगा।
और जितिया व्रत पारण का समय 26 सितंबर को प्रातःकाल सूर्योदय को अर्घ देकर किया जाएगा
और 26 सितंबर को सूर्योदय का समय सुबह छः बजकर बारह मिनट पर रहेगा। तो आप 26 सितंबर को सुबह छः बजकर बारह मिनट के बाद जितिया व्रत का पारण कर सकते हैं। और बात करें सरगी व ओठगन के शुभ मुहूर्त की, तो दोस्तों सरगी हमेशा ब्रह्म मुहूर्त से पहले ही खा लेनी चाहिए और 25 सितंबर को ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर छत्तीस मिनट से स्टार्ट होगा। तो आप सरगी सुबह चार बजकर छत्तीस मिनट से पहले ही खा लें, यही श्रेष्ठ रहेगा।
और ध्यान रखें कि सरगी में आप सिर्फ मीठा ही भोजन करेंगी, इसमें नमकीन खाना सख्त मना है। इस समय माताएं दही, चीनी, खीर या उठगन आदि खा लेती हैं। इसके बाद उनका निर्जल व्रत शुरू हो जाता है। ध्यान रखें कि ओठगन के बाद महिलाएं व्रत के पारण तक किसी प्रकार का अन्न और जल मुंह में नहीं डालती हैं। सभी प्रकार के व्रतों में से ये व्रत बेहद ही कठिन होता है। दोस्तों, जितिया व्रत के एक दिन पहले नहाय खाए होता है। व्रत के एक दिन पूर्व व्रती महिलाओं को किसी पवित्र नदी में स्नान करने के बाद मंडुआ की रोटी, नोनी का साग, कांदा, झिंगनी आदि का सेवन करना चाहिए। व्रती महिला स्नान करने के बाद ही भोजन करेंगी, लेकिन उससे पहले जीमूत वाहन, चील और सियारिन और पितरों के लिए नेनुआ के पत्ते पर खाना जरूर निकालें। चलिए अब बात करते हैं नहाय खाए के नियमों के बारे में कि इस दिन नहाय खाए के समय क्या गलती नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, जितिया व्रत के एक दिन पहले यानी नहाय खाए को सूर्यास्त के बाद कुछ भी नहीं खाना चाहिए। ऐसा करने से व्रत खंडित हो जाता है। इसका फल संतान को मिलता है। तो व्रत खंडित होने पर बुरे प्रभाव भी संतान को ही झेलने पड़ते हैं। दोस्तों, नहाय खाए के दिन व्रती और उसके परिवार के सदस्यों को खाने में प्याज लहसुन नहीं डालना चाहिए। ऐसा खाना तामसिक माना जाता है और व्रत के दिन तामसिक भोजन ना ही पकाना चाहिए और ना ही खाना चाहिए। इसके अलावा इस दिन गलती से भी बाल ना काटें और ना ही कटवाएं। साथ ही इस दिन नाखून काटने की भी मनाही होती है। दोस्तों, जितिया व्रत परम पावन है। इस व्रत में अशुद्ध या मलिन कार्यों से परहेज किया जाता है। इसके अलावा नहाय खाए से लेकर जितिया पारण तक पूर्णतः ब्रह्मचर्य का पालन करना अनिवार्य है। ध्यान रखें कि इस दिन घर में कोई भी व्यक्ति मांस मदिरा का सेवन न करे। ऐसा करने से देवी देवता क्रोधित होते हैं। इसके परिणाम स्वरूप संतान को कष्ट सहना पड़ता है। इसीलिए मांस मदिरा से परहेज करें। इस व्रत में झूठ बोलने से बचना चाहिए। माना जाता है कि झूठ बोलना महापापों में से एक है। किसी भी व्यक्ति को तब तक झूठ नहीं बोलना चाहिए जब तक उस झूठ से किसी का अहित होने से रुक सकता हो।
दोस्तों, जितिया व्रत में किसी के लिए भी अपशब्दों का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए और ना ही किसी जीव के साथ हिंसा करनी चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से आपका व्रत निष्फल हो जाता है। दोस्तों, जितिया व्रत के दौरान आचमन करना भी वर्जित होता है, इसीलिए जितिया व्रत के दौरान जल की एक भी बूंद अपने मुंह में नहीं डालनी चाहिए। इसके अलावा आपको बता दें कि जितिया का व्रत यदि आपने एक बार शुरू कर दिया तो उसे हर साल रखना चाहिए। इस व्रत को आप बीच में छोड़ नहीं सकती हैं। मान्यता है कि पहले सास इस व्रत को करती है और उसके बाद घर की बहुओं द्वारा भी ये व्रत किया जाता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।